सलाम आदाब, मैं Abdul Samad VOH twenty four News से अभी मैं मौजूद हूँ मधुबनी नगर निगम ऑफिस के बाहर में। सात सूत्री मांगों को लेकर एक दिवसीय धरना। यहाँ पर कुछ लोगों को आप देख रहे होंगे, मैं इनसे थोड़ी सी बातचीत करूँगा और जानने की कोशिश करूँगा। सबसे पहले तो अपना परिचय दे दें।
जी, मेरा नाम विजय श्री है। विगत के कई वर्षों से लगातार क्षेत्र और छात्र की आवाज़ बनकर यहाँ आ, लोगों का मुद्दा उठाते रहे हैं। नगर निगम का जो हालत है, नगर नगर निगम की जो व्यवस्था है वह नरक निगम बन गया है। आप देखिएगा शहर में जितने भी तालाब है, सरकारी या गैर सरकारी तालाबों को लगातार भरा जा रहा है, जबकि उसका सौंदर्यीकरण होना चाहिए, उसमें से कचरा निकाला जाना चाहिए। हमारी यह प्रमुख मांग है राशन कार्ड जो गरीबी रेखा से नीचे के लोग गुजर बसर कर रहे हैं उनको अविलंब कैंप लगाकर राशन कार्ड वितरण किया जाए। सामाजिक सुरक्षा पेंशन, दिव्यांग पेंशन, विधवा पेंशन कैंप कैंप लगाकर वहां से उनकी स्वीकृति प्रदान हो। इन सब तमाम मांगों को लेकर के हम लोग बैठे हैं। बहरहाल तीनों किंग्स कैनालों की हमें साफ सफाई नियमित रूप से जो यहाँ पर वाटर लॉगिंग की समस्या है उससे निजात दिलाने के लिए हम लोग यहाँ पर अपनी मांगों को लेकर के बैठे।
अगर सरकार नहीं सुनती है तो आगे आप लोगों की क्या रणनीति रहेगी?
देखिए, जब रणठाना संग्राम का तब कैसा विश्राम, पीछे मुड़ के देखा नहीं वीर उसी का नाम। हम लोग तो लगातार क्षेत्र और छात्र के लिए लड़ते आ रहे हैं। आपने देखा होगा 27 वर्षों का वनवास चीनी मिल का किसी सांसद विधायक मंत्री के बूते की बात नहीं थी। हम लोगों ने लड़ाई लड़के, लंबी लड़ाई लड़के, इसी का, इसी, इसी कड़ी में छात्र के हितों में भी पूरे बिहार में तीन साल की डिग्री तीन साल हम लोगों के लड़ाई के बदौलत हो रही है। तो ये यहाँ के जो अधिकारी हैं उनको हम बताने आए हैं कि हम लोग गांधी के देश में हैं, हम लोग संविधान को पूछते हैं तो हम लोग भगत सिंह को भी मानते हैं। अगर हमारी मांगों को पूरी नहीं करते हैं आप तो आपके कार्यालय में ताला लगा दिया जाएगा, आपका जीना दूभर कर देंगे अगर हमारी मांगों को पूरी नहीं करते हैं। अगर शहर में कचरा रहता है तो तमाम कचरा को उठा करके आपके कार्यालय में फेंकने का काम मिथिला स्टूडेंट यूनियन करेगी।
नगर निगम का चुनाव होने वाला है, हो सकता है प्रत्याशी आएंगे तो मधुबनी की जो समस्या है उसमें तब्दीली हो, बदलाव हो, उसके बारे में आप क्या कहना चाहें?
देखिए, समाज सेवियों की बाढ़ आई हुई है। आप फ्लैक्स बोर्ड और होल्डिंग से शहर पट चुका है। हम पूछना चाहते हैं वो समाज सेवी कहाँ हैं? युवाओं को खेलने के लिए स्टेडियम नहीं है, बच्चों को खेलने के लिए पार्क नहीं है। शहर में हमारी महिलाएं बहनें अगर शाम के वक्त बाहर निकलती है तो सड़क पर अंधेरा रहता है। आखिर सौंदर्यीकरण हमारे शहर का कब होगा? भाई, नगर निगम नरक निगम क्यों बना के रखे हुए हैं आप लोग?
जो भी प्रत्याशी है जिनसे भी बात किया जाता है, बहुत सारे मुद्दा को लेकर के आते हैं, क्या उम्मीद करते हैं? कोई भी नगर निगम में जो आते हैं जीत करके, तो क्या मधुबनी की जो समस्या है वो दूर हो पाएगी?
निश्चित रूप से हम आप युवा हैं, हम आप युवा हैं और देख रहे हैं कि भारत खेल के क्षेत्र में तरक्की कर रहा है। भारत जब तरक्की कर रहा है तो हम बिहार के लोग, हम मिथिला क्षेत्र के लोग क्यों पीछे रहेंगे? जब हरियाणा के हर एक प्रखंड, हर एक अनुमंडल, हर एक तहसील में साय का सेंटर है, स्टेट ऑटो स्पोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया का, तो फिर मधुबनी में क्यों नहीं है, दरभंगा में क्यों नहीं है, सुपौल, सहरसा, सीतामढ़ी, कटिहार, पूर्णिया, अररिया में क्यों नहीं है? इन तमाम सवालों को यहाँ से लेकर के हम लोग नगर के मुख्य सचिव पटना तक पत्राचार के माध्यम से दिए। हम लोगों का मांग जब पूरा नहीं होता देखे तो हम लोगों ने आंदोलन का रास्ता अख्तियार किया है और आने वाले समय में भीषण होगा जितना इनको पता नहीं है, क्योंकि इनका परिपाटी नहीं है, नगर निगम में कोई धरना देने का परिपाटी नहीं है, इसी से इनका मन बढ़ा हुआ है, इनका जो बोलचाल का लहजा है वो दूसरे तरीका का है। तो इनको हम बताने आए हैं कि इस बार हम गांधी के तरीके से आए हैं, अगली बार सुभाष चंद्र बोस, भगत सिंह बन के आएंगे तो आपके कान में डफली बजाने का काम करेंगे।
देखिए, साथ हमारा विभिन्न मांग है, जो भी मांग है शहर के मुद्दों को लेकर मांग है। और इससे पहले मैंने ज्ञापन के तौर पे सर से बात की हुई थी और यहाँ नगर निगम कार्यालय में, एसडीओ कार्यालय में ज्ञापन सौंपा हुआ था कि इतना तारीख को हम मांग को लेकर एक दिवसीय धरना करेंगे, जिसके कार्य स्वरूप कोई कदम नहीं उठाया गया है, जिसके वजह से आज हम लोग गांधीवादी तरीके से एक दिवसीय धरना कर रहे हैं। और आपके न्यूज़ के माध्यम से यहाँ के नगर निगम की जनता और नगर आयुक्त को ये चेतावनी देने जा रहे हैं कि अगर आप हमारे मांगों को लेकर सीरियस नहीं होंगे, आप हमारे मांगों को लेकर अगर काम नहीं करते हैं, आप अगर नगर निगम के समस्याओं को लेकर अगर सड़क पे नहीं उतरते हैं, तो हम लोग मिथिला स्टूडेंट यूनियन के नौजवान नगर निगम के जनताओं के साथ ये जिला कार्यालय, जिला नगर निगम कार्यालय हम लोग घेरने का काम करेंगे और तालाबंदी का काम करेंगे। और मिथिला स्टूडेंट यूनियन जब भी आवाज़ उठाता है तो अंतिम सांस तक लड़ता है, चाहे वो बड़े से बड़े पदाधिकारी हो, चाहे वो बड़े से बड़े क्रिमिनल हो, किसी से हम लोग डरते नहीं हैं, क्योंकि हमारे पास हमारी शक्ति है और वो शक्ति है ईमानदारी की। किसी के लिए अगर आवाज़ उठाएंगे तो उसके लिए मरते दम तक आवाज़ उठाते रहेंगे, लड़ाई लड़ते रहेंगे।